हलो फ्रेंट्स, वेलकम टू आइस पी से सेंटर, दिस इज प्रसांत कुमार फ्रेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एडुटेरिया की करेंट अफ्यर को डिसकस करूँगा यहाँ जो करेंट अफ्यर है वहाँ एक से पंदरा अप्रायल के बीच राष्टिये, अंतराष्टिये और बिहार राजिस से संबंधित जो ही मात्पुन घटनाय घटित हुई है उनसे रिलेटेड है तो आए हम लोगों डिसकसन प्रारम करते हैं यहाँ वीडियो जो है अगामी सभी प्रलियूस पर इच्छाओं के लिए काफी अधिक महत्त पुन है इसलिए आप लोगों काफी गौर से सुनेंगे पहला है हाली में सरकार के द्वारा मुंबई में देश का पहला ट्राइ सर्विस कॉमन डिफेंस अस्टेशन बनाया जाने की घोसना की गई है यानि कि देश का पहला ट्राइ सर्विस कॉमन डिफेंस अस्टेशन कहां पर बनाया जाएगा तो मुंबई में डिफेंसर स्टेशन होगा वह देश का सबसे बड़ा सैन अड़ा भी होगा ठिक है तो इससे भी रिलेटेट पूछा दा सकता है तो आप लोग अच्छे सही से देख लिजे अगला है 26 मार्च से 8 अपरेल के बीच में गोवा में सिगमोचसब 2024 का भव आयोधन किया गया अब स 2024 का आयोधन कहां पर किया गया तो गोवा में किया गया कब 26 से 8 अपरेल के बीच में अगला प्रस्ण है हाल ही में उडिशा का पारादिप बंदरगाह कारगो वालूं के मामले में भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह बन गया है यानि कि कारगो वालूं के मामले में भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन बना पारादिप बंदरगाह और पारादिप बंदरगाह कहां पर इस्थित है तो उडिशा राज में इस्थित है तो इसे भी देख लेंगे अगला है फोर्प्स के द्वारा जारी दुनिया की सबसे अमीर महिलाओं की सुची में भारत की साव richest women हैं उन्हें भारत के सावित्री जिंदल को भी सामिल किया गया है और सावित्री जिंदल भारत की सबसे अमीर महिला है जो की 20 के सबसे अमीर महिलाओं की सुची में अपना नाम दर्च कराई है तो या भी महत्तपून है अगला है हाली में बल्ड बैंक के द्वारा दो हजार चोविस में भारतिय अर्थ व्यवस्था की ब्रिधी दर साड़े साथ परतिसत यानि की 7.5 परतिसत रहने का अनुमान लगाया गया है तो बल्ड बैंक को देखा जाए तो बल्ड बैंक की अस्थापना जुलाई जुलाई 1944 में की गई थी जिसका मुख्याले वासिंक्टन DC में है जो की अमेरिका में शिट है बरतमान समय में बल्ड बैंक के अधियच आजय बंगा है या भारतिय मूल परतिये अर्बोंगा थिक है तो बल्ड बैंक जुलाईằ द्वारा लगाया गया है अगला है हाल ही में भारत की राष्ट पती द्रौपदी मूर्मू के द्वारा IIT बॉम्बे में कैंसर के लिए भारत का पहला घहरेलू जीन थेरेपी लांच किया गया है और भारत की जो घहरेलू जीन थेरेपी है उसका नाम दिया गया है IIT बॉम्बे में कैंसर के लिए भारत का पहला घहरेलू जीन थेरेपी लांच किया गया है अगला है भारतिय सेना ने अपनी वायू रचा छमता को बढ़ाने के उदेश से एक रणनितिक कदम के रूप में प्रोजेक्ट आकास तीर को लांच किया है तो यहां महत्तपुन है जानना कि प्रोजेक्ट आकास तीर क्या है प्रोजेक्ट आकास तीर का संबंद किस से है तो प्रोजेक्ट आकास तीर का जो संबंद है भारतिय सेना जो है उसमें बेसिकली वायू सेना की छमता को बढ़ाने के उदेश से संबंदित है ठीक है अकास्तिर प्रियोदना डिजीटली करण के माध्यम से वाई रच्छनी अंतरन और रिपोर्टिंग प्रकृर्याओं को स्वचालित करने का एक अग्रणी परियास है तो प्रोजेक्ट अकास्तिर महत्पुन है या जो प्रोजेक्ट अकास्तिर है वो भारत इलेक्ट्रोनिक्स लिम्टेड बी ई एल के द्वारा बिक्सित किया गया है अगला है सावर कवच सुरच्छा अभ्यास तो हाली में लच्चदीप द्वीप समूह के टट पर दो दिवसिये अभ्यास सागर कवच का आयोजन किया गया यह जो सागर कवच अभ्यास है इसमें भारतिये नौ सेना, टट्रा चकवल, समुद्री पुलिस, मस्स, पालन, सीमा, सुल्क और अन्य सुरच्छा अजेंसिया सामिल थी तो हाली में सागर कवच सुरच्चा अभ्यास का युदन कहां पर किया गया तो लच्चदीप समूह के टटिये छेतर पर किया गया है अगला है हाली में अडानी ग्रीन इनर्जी लिमिटेड ने गुजरात के विसाल खावडा सोलर पार्क में दो हज़ार मेगावाट की सौर छमता अस्थापित करने के साथ ही दस हज़ार मेगावाट से अधीक नवी करनी है उर्जा छमता वाली भारत की पहली कमपनी बन गई है यहां से दो चीज आपको ध्यान में रखना है पहला दस हज़ार मेगावाट से अधीक नविकर्णिये उर्जा छमता वाली भारत की पहली कंपनी कौन बनी तो अब क्या बताएंगे अडानी ग्रीन इनर्जी लिम्टेड और हल ही में किस कंपनी ने गुजरात में विसाल बड़ा सोलर पार्क में तो इन सबी चीज़ों का आप लोग याद रखेंगे दस हज़ार मेगावाट से अधीक नविकर्णिये उर्जा छमता वाली भारत की पहली कंपनी बन गई है अडानी ग्रीन इनर्जी लिम्टेड अगला है सामरिक बल कमान ने DRDO के साथ मिलकर उडिसा के डॉक्टर एपिज अब्दुलकलाम दूप से नई पिढ़ी के बैलिस्टिक मिसाइल अगनी प्राइम का सफल परिछन किया है और यह मिसाइल जो है अगनी प्राइम वह अगनी एक अगनी वन का अस्थान लेगी अगर मारक रेंज इसकी देखा जाए तो दो हज़ार किलो मिटर के रेंज प्रहार करने में सक्चम बैलिस्टिक मिसाइल अगनी प्राइम तीन हज़ार केजी वजन तक उच्च तिबरता वाले 20 फूटक परमानु भतियार ले जाने में सक्चम है ठीक है तो अगनी प्राइ अगर इसकी वजन उठाने की छमता देखा जाए तो तीन हज़ार केजी वजन तक या 20 फोटक हथियार को उठाने में सक्चम है ठीक है तो अगनी प्राइम बैलिस्टिक मिसाइल है इसे भी याद रखेंगे अगला है हाल ही में विश्व डोपिंग रोधी एजन्सी यानि की वाड़ा के द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार 2022 में दुनिया भर में डोपिंग उलंगन के मामलों में भारत सिर्ष पर है ठीक है आप लोग याद रखेंगे वाड़ा की रिपोर्ट के अनुसार 2022 में दुनिया भर में डोपिंग उलंगन के मामलों की संख्या में भारत सिर्ष पर है यानि की भारत नमबर वन है ठीक है अगर विश्व डोपिंग रोधी एजन्सी वाड़ा के बारे में देखा जाए तो वाड़ा के अस्थापना 1999 यान खेल में एथलीटों के द्वारा प्रदर्शन बढ़ाने वाली डोप के अनाधिकरित उपयोग के खिलाफ लड़ाई यानि कि क्या होता है कि आप देखेंगे कि खेल में क्या होता है कि कई सारे ऐसे खिलाड़ी होते हैं वह अपनी प्रदर्शन को बेहतर करने के लिए वे अनाधिकरित दवाईयों का परियोग करते हैं ठीक है इसी लिए उस पर रोक लगाने के लिए वाड़ा की अस्थापना की गई थी और जो हाली में रिपोर्ट आया उसमें भारत में सबसे अधीक वाड़ा का डोपिंग उलंगहन के मामले देखने को मिलता है तो भारत इसमें नमबर वन है अगला है हाली में आरवी आई के गवर्णर सक्तिकांत दास के नित्रित वाली आरवी आई मौदरिक निती समीती ने लगातार सात्मी बार रेपो रेट को 16.5 प्रतिसत पर आप परिवर्तित रखने की घोसरा की है यानि कि रेपो रेट क्या है बरतमान समय में तो रेपो रेट है 6.5 परशेंट यानि की 16.5 प्रतिसत अब यहाँ पर सवाल है कि आखिर रेपो रेट क्या है रेपो रेट की डिफिनिशन क्या है तो वह ब्याद दर जिस पर किसी देश का केंद्रिये बैंक बानिजिक बैंकों को उधार देता है यानि कि रेपो रेट अ यानि कि रेपो रेट वह दर होता है जिस पर किसी देश का केंद्रिये बैंक बानिजीक बैंकों को अपना पैसा उधार देता है और यह दरबरतमान समय में शाड़े 6 परतिसत है रेपो रेट का उपयोग आर्बी आई के द्वारा अर्थबैवास्था की तरलता तथा मुद् अस्फीती को नियंतरित करने के लिए किया जाता है अगला है हलही में उत्तर परदेश के बुलंद खंड की स्वदेशी गेहुम किस में कठिया गेहुम को जी आई टैक प्रदान किया गया है तो हलही में समचारों में रहा कठिया गेहुम जिसे जी आई टैक प्रदान किया गया है किस राज से या किस छित्र से संबंदित है तो उत्तर परदेश के बुंदेल खंड से संबंदित है अगला है हल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में भौगोलिक संकेत यानि कि जियाई पंजिकरित उत्पादों की संख्या 600 से अधीक हो गई है यानि कि भ परदेश के 69 उत्पाद है वह जियाई से पंजिकरित है तो बरतमान समय में भारत में कूल जियाई पंजिकरित उत्पादों की संख्या 600 पलस हो चुकी है और नमबर वन पर यूपी है 69 प्रोडक्ट वहां के जियाई से भागोलिक संकेत जो है उसे रजिस्टर है जियाई उत्पाद है ठीक है अगला है 6 अप्राइल 2024 को तमिल आडू के रामेश्वरम के पास भारतिये टटराचक बलके महानिदेशक राकेस पाल के द्वारा ICGS मंडपम में भारतिये टटराचक बलके जलिये केंदर का उधगाटन किया गया तो आपसे प्रस्तुन पूछा जा सकत है यहां बहुत मात्पुन है तमिल आडू के कहाँ पर रामेश्वरम में भारतिये टटराचक बलके महानिदेशक राकेस पाल के द्वारा ICGS मंडपम में टटराचक बलके जलिये केंदर का उधगाटन किया गया अगला है हाली में भारतिये टटराचक बल ने एक त्वरित क टरचक बल जो हैं वह किस जहाज के द्वारा इसकार इसकी आप्रेशन चलाया तो ICG अमोग के द्वारा यानि कि टरचक बल ने एक त्वरित करवाही गतिविद्यों को संचालित करते हुए 27 बंगलादेशे मच्वारों को सुरचित बचाया और इस आप्रेशन में जिस जह बंद करने की घोसना की गई है ठीक है या एक से पंद्रा अप्रेल के बीच का है आप लोग ध्यार रखेंगे मंत्राले जो केंद्रिय काइबनेट है वह आप चेंज हो गई है इलेक्षन के पस्चात ठीक है तो पूरे सीरीज में अगर कोई मंत्री आपको दिखें तो वो आपके आधार पर ही चुकि जिस समय घटन घटी थूई थी उसके आधार पर यहाँ पर लिखा हुआ मिलेगा ठीक है तो ततकालिन केंद्रिय रसाइन एवं उर्वारक मंत्री मंसुख मंडाविया ने दोहदर पचीश तक भारत के द्वारा इयुरिया आयात बंद करने की पुछादाराय मुंबाई के वरली कोली बाड़ा में इससे पहले अपुद्दू चेरी में किया दा चुका है यहाँ पहल आर्पीजी फॉण्डेशन के द्वारा बीत पोसित किया गया है जो इसके प्रोजेक्ट नेचर समुद्री सनचन पहल का हिस्सा है अगला है सुप्रिम कोट में मुकादमा दाइर किया है आपसे पूछा आसकता है कि चकरवात मिचंग हाली में आया है ते चक्रवात मिचंग से सरवाधिक पर्भावीत राज रजए तमीलाड रजू चुकी चकरवात बादीचय कुगा वहांकी इंफ्रास्ट्रक्टर्ट्बा हो ग यही इसका तत्पर है अगला है हाली में स्वास्थ और परिवार कल्यान मंत्राले के द्वारा iOS उपकरणों पर इलेक्ट्रोनिक स्वास्थ रिकॉर्ड और संसादुनों को सुलह बनाने के लिए माई CGHS एप लांच किया गया है तो माई CGHS एप किसके द्वारा लांच किया गया स्वास्थ एवं परिवार कल्यान मंत्राले के द्वारा क्यों लांच किया गया है तो iOS उपकरणों पर इलक्ट्रोनिक स्वास्थ रिकार्डों और संसादनों को सुलभ बनाने के उदेश से अगला है हाले में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार तमिल नाडू बितिय वर्ष 23 चोबिस में भारत में इलक्ट्रोनिक समान का सबसे बड़ा निर्यातक बनकर उभरा है यानि कि 2023 में भारत में सरवाधिक इलक्ट्रोनिक समान का निर्यात कहां से किया गया या सरवाधिक इलक्ट्रोनिक समान निर्यातक राजि कौन बना तो आप क्या बताएंगे तमिलाडू बर्तमान में तमिलाडू देश के कुल इलेक्ट्रोनिक निर्यात का 30% अकेले तमिलाडू करता है यानि कि देश के कुल इलेक्ट्रोनिक निर्यात में तमिलाडू का योगदान 30% है 30% है अगला है हाली में केरल विस्विदाले के पुरातत वीदों ने गुजरात के पड़ता बेट कच्छ में एक बामन सौ बर्स पुरानी महत्पुन हडपा बस्ती का पता लगाया है तो बहुत महत्पुन है गुजरात विस्विदाले के पुरातत वीदों ने यानि की गुजरात विस्विदाले के जो खगोल वेता हैं उन्होंने गुजरात के पड़ता बेट कच्छ में जो की इस्थित है पड़ता बेट में बामन सौ बर्स पुरानी एक नई हडपा बस्ती का पता लगाया है तो इ सित्वे बंदरगा कहां पर है मियानमार में इस्थित है किस नदी पर है सित्वे बंदरगा तो कलादान नदी पर है सित्वे बंदरगा ठीक है तो विदे समंत्राले के द्वारा चाभार के बाद मियानमार के सित्वे बंदरगा के संचालन को मंदूरी पर दान की गई है जो क करादान नदी पर अवस्थित है हाली में प्रशिद भारतिय बिमानन कमपनी इंडिगो बदार पुंजी करण के लिहाद से अमेरिकी बिमानन कमपनी सौथ वेस्ट इयरलाइन्स को पच्छाड कर दुनिया के तीसरी सबसे बड़ी इयरलाइन्स बन चुकी है किस दुनिया के दुनिया के तीसरी सबसे बड़ी इयरलाइन्स कमपनी बन गई है कौन भारतिय बिमानन कमपनी इंडिगो अगला है उच्च सिछा विसलेशन समद्धी कमपनी कौक वेरली साइमंस क्वाक वेरली साइमोंड्स QS लंदन के द्वारा विशु सिछन संस्थान रैंकिंग 2024 के तहत JNU को भारत की सबसे अधीक रैंक वाला इन्वर्सिटी बताया गया है यानि कि QS रैंकिंग ये कुल मिलाकर यह काने का तत्पर है कि QS रैंकिंग QS रैंकिंग ने जारी क्या गया है उसमें भारत में नंबर वन पर कौन है तो नंबर वन पर भारत में नंबर वन है JNU ठीक है विकास अध्यान स्रेणी में ये विश्विदाले दुनिया में 20 नंबर पर है और भारत में पहला नंबर पर है गत वर्ष 66 भरते बिस्विदाले इसमें सामिल थें और इस वर्ष 69 भरते बिस्विदाले ने इसमें अपनी रैंकिंग जगा सुनिश्चित की है हल ही में HDFC बैंक लक्षदीब के कवर्ती दिविप पर एक साखा खोलने वाला भारत का पहला नीजी बैंक बना तो HDFC बैंक हल ही में मुडीज के द्वारा 2024 में भारती अर्थ बवस्था में 16.1% की ब्रिदी का अनुमान लगा गया है और अभी हमने उपर में बताया था आप लोगों को कि बैल्ड बैंक के द्वारा 2024 में कितना परतिसत भारती अर्थ बवस्था के ब्रिदी दर का नुमान लगा गया तो शाड़े 7 परतिसत और मुडीज के द्वारा 16.1% हाली में जेफ बोजोस के नितरित वाले अंतरिच अस्टार्टप बुलू ओरिजिन ने अपने NS25 मिशन पर जाने वाले 6 सदस्य दल का अनावरण किया है जिससे भारतिये गोपी थोटा कूरा भी सामिल हैं और इसलिए भारत के पहले अंतरिच परियाटक गोपी थोटा कूरा होंगे तथा राकेश सर्मा के बाद अंतरिच में जाने वाले दूसरे भारतिये होंगे आप लोग जाद रखेंगे भारत के पहले अंतरिच पर्याटक گोपी थोटा कूरा और अंतरिच में जाने वाले दूसरे भारती होंगे कोपी थोटा कूरा पहले नंबर पे राकेस सर्मा ठीक है अगला है हाली में भारत की पहली AI अधारित फिल्म एराह का ट्रेलर लांच किया गया है तो भारत में भारत की पहली AI अधारित फिल्म का नाम है इराह अगला आईए हाली में 8 हप्राइल 2024 को केंद्रियर अच्छा मंत्राले के द्वारा नई दिली में परिवर्तन चिंतन नामात पहली 3 सेवा सस्त्र बल्योधना कायोधन किया गया तो परिवरतन, चिंतन, कायजन, केंद्रीर, अच्छा मनत्राले के द्वारा हाली में कहां पर किया गया? तो नई दिली में किया गया है हलहे में भारतिय मुलक के तंतरी का भिस सग 아थ डॉक्टर असवीनी केजवन को ब्रिटेन के बिस अस्तरीय सोध दल में सामील किया गया है यह दल डिमेंसिया रोग का पता लगाने की दिशामें सोध करेगा तो भारतिय मूल के किस डॉक्टर को ब्रिटेन के 20 अस्तरिय सोध दल में सामिल किया गया जो कि डिमेंसिया रोक का पता लगाएगा तो डॉक्टर अस्वीनी केसवन को हाल ही में NTPC Limited के द्वारा अपनी पर्मुक कॉर्पोरेट समाधिक दिम्यदारी पहल यानि की CESR पहल के तहत बालिका ससक्तिकरण मिसन का नया संस करण लांच किया है और बालिका ससक्तिकरण मिसन है वह भारत सरकार की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के पहल के अनुरूप है अगला है हाल ही में Tata Suns की सहाया कमपनी Tata Advanced System Limited के द्वारा भारत का पहला नीजी छेतर के द्वारा निर्मित पिर्थिवी अबलोकन गरह T-SAT-1A को लांच किया गया है तो Tata Suns की सहाया कमपनी है कौन Tata Advanced System Limited इसी के द्वारा भारत का पहला नीजी छेतर के द्वारा निर को साथ अप्राइल 2024 को कैनेडी अस्पेस सेंटर फलोरिडा से अस्पेस एक्स फालकन 9 रॉकेट के द्वारा प्रचेपित किया गया है जिसका निर्मान टाटा एडवांस सिफ्ट्रम लिम्टेट के द्वारा अमेरिका की सैटलोजिक कमपनी के सायोग से की गई है ठीक है यहा 2024 बानीजी कोईला बलोकों से 170 मिलियन टैन कोईला उत्पादन का लच्छे रखने की घूसना की गई है अगला है हाल ही मेरा अच्छा मंतराले के द्वारा स्वदेशी सैन उपकरणों का सबसे बड़ा ओडर देते हुए हिंदुस्तान एरोनाटिक्स लिम्टेड हैल से सदेशी हर्थियारों की संख्या में ब्रिद्धी होगी LCA Mark 1A तेजस बिमान का आधनिक संसकरण है अगला है महराष्ट के सांगली जिले के सहर मिरज में बनने वाले सितार और तानपूरा को GI टैग दिया गया है ठीक है इन दो को GI टैग दिया गया है किसे सितार और तानप पर किया गया तो गनगौर उससब 223 का आयोजन हाले में राजस्थान में किया गया है गनगौर भगवान शीव और देवी परवती के मिलन की अस्मृति में मनाया जाने वाला तयुहार है तो गनगौर उससब 224 का आयोजन कहां पर किया गया तो राजस्थान में ये राष् यह करेंट फेर से समझदि मत्पुन घाटनाय हैं उसे हम लोग डिसकास करेंगे हले में पुर्वी अफरीकी देश में डगास कर उसन कटिवंदिये चक्रवात गमाने की चपेट में आ गया है यानि कि गमाने चक्रवात का संबंद खिस या फिर गमाने चक्रवात से सबसे ज़्याद परभावित कौन सा देश हुआ पूरवी अफ्रीकी देश मिड़ागासकर हाल ही में UNESCO के कारकारी बोड ने Global Geo Park Network में 18 नई साइटे जोड़ी है जिसके बाद 48 देशों में साइटों की कुल संख्या 213 हो गई है यानि कि Global Geo Park Network में हाल ही में UNESCO के द्वारा कितनी नई अस्थलों को जोड़ा गया तो 18 नई साइटों को जोड़ा गया है और कुल मिला कर अगर टोटल देखा जाए जो Global Geo Park Network में जूड़ो हुए जो अस्थल है वे बिसके 48 देशों के लगवग 213 अस्थल इसमें सामिल है हाल ही में काठमांडों नेपाल में नेपाल भारत अंतराष्ट्य संस्क्रितिक का अनकलेव का आयोजन किया गया है निवार की के एक अनुसंधान परयोगसाला हियूम ने Empathic Voice Interface EVI नामक पहली भावनात्मक रूप से बुधिमानी समवादी AI का अनावरण किया है या बहुत मत्तपुन है निवार की के एक अनुसंधान परयोगसाला हियूम ने Empathic Voice Interface EVI नामक पहली भावनात्मक रूप से बुधिमान समवादी AI का अनावरण किया है अगला है हालिये में पस्मी अफ्रीकी देश Sierra Leone ने नसीली दवाओं के उप्योब में बृधि के कारण मादक दरब्यों के सेवन पर राष्टी अपातकाल की घोसना की है इस ड्रग को कूस कहा जाता है जिसे बनाने में इंसान का हडियां भी लगता है इसी कारण लोग कबर खोद रहे हलही में पस्मी अफ्रीकी देश Sierra Leone ने नसीली दवाओं के उप्योब में बृधि के कारण मादक दरब्यों के सेवन पर राष्टी अपातकाल लगाने की घोसना की है इस ड्रग का नाम क्या दिया गया है कूस आप से पूचा जा सकता है कि हलही में अफ्रीका के किस देश ने मादक दरब्यों के सेवन पर राष्टी अपातकाल लगाने की घोसना की है तो आप क्या बताएंगे पस्मी अफ्रीकी देश है Sierra Leone अगला है हलही में जिम्बावे के द्वारा बिनासकारी सुखे के कारण बिनासकारी सुखे के कारण वहां पर आपदा की घोसना की गई है किसके द्वारा जिम्बावे के द्वारा अगला है हलही में Economist Intelligence Unit EIU के द्वारा जारी Business Environment Ranking के अनुसार सिंगापूर बैपार करने के मामले में दुनिया का सबसे अच्छा अस्थान है यानि कि बैपार करने के मामले में दुनिया का सबसे अच्छा अस्थान कौन सा है सिंगापूर यह रिपोर्ट जो है EIU Economist Intelligence Unit के द्वारा जारी किया गया रिपोर्ट का नाम है Business Environment Ranking यानि कि बिजनेस की द्रिष्टी कोन से किस देश का इन्वार्मेंट सबसे बेहतर है तो क्या होगा सिंगापूर बैपार के द्रिष्टी से दुनिया के टॉप थी कंट्री अगर देखा जाए तो पहले नमबर पे सिंगापूर दूसरे नमबर पे डेनमार्क और तीसरे नमबर पे अमेरिका है ठीक है भारत जो है वहाँ बिस में एकामन में अस्थान 51 रैंक पर है और अंक 1.08 अंक प्रा इंसेट परेर मोरा का परेज मोरा का 114 वर्ष की आयू में निधन हो गया है तो दुनिया के सबसे भुजूर्ग व्यक्ति हैं जुआन विसेंट परेज मोरा जिनका निधन 114 वर्ष की उम्र में हो चुका है यह वेनेजुएला की निवासी है तो इस दृष्टी कॉन से भी यह मात्पुन है अगला हम लोग देखते हैं हाल ही में दच्छिन कोरिया के करित्रिम सूर के अश्टार ने 100 मिलियन डिगरी सेल्शियस का ताफवान पराप्त किया है बहुत मात्पुन है दच्छिन कोरिया के करित्रिम सूर के अश्टार के एश्टी ए आर ने 100 मिलियन डि डिग्री सल्शियस का टेंप्रेचर प्राप्त किया है के अश्टार का पूरा नाम देखा जाए तो कोरिया सुपर कंड़क्टिंग टोकामक एडवांस्ट रिसर्च या दचिन कोरिया का एक परमानुस सनलेयन रियेक्टर है जिसे कृत्रिम सुर के नाम से भी जाना जाता है तो के अश्टार का समन्द किस देख से है तो दच्छिन कोरिया से है पूरा नाम याद रखेंगे कोरिया सुपर कंड़क्टिंग टोकामक एडवांस्ट रिसर्च हाल ही में जर्मनी मनुरंजा कैनाविस यानि की भांग के उपयोग को वैद बनाने वाला वैदता प्रदान करने बाला यू का सबसे बड़ा देश कौन बना है तो जर्मनी हाल ही में माल दीव में भारत स्रिलंका और मालदीव के मद सिरी पखचिश नौशा नीक अभ्यास दोस्ति सोला की सुरूद की गई है तो दोस्ति सोला एधभ्यास जिसमें तीन देश के नौसेनाएं सामिल हो और ये जो अभ्यास है उसमें सिर्फ 9 सेना ही सामिल होती है दोस्ती अभ्यास की सुरात 1992 में दिवपक्षी अभ्यास के रुपे भारत और मालदीव के बीच में की गई थी और 2012 तक भारत और मालदीव के बीच या दोस्ती होता रहा दोस्ती अभ्यास और 2012 में इसमें स्रिलंका सामिल हुआ यानि कि 2012 से पहले सिर्भारत और माल्दी के बीच दोस्ती दाव्यास होता था लेकिन 2012 में इसमें स्रिलंका भी सामिल हो गया और अब इसमें भारत स्रिलंका और माल्दी तीनों देशों के बीच आयोधित की जाती है और हाली में इसका आयोधन कहां पर किया गया तो मलदी में इसका आयोधन किया गया है हाली में इटली की राधानी रोम में FAO के द्वारा अंतराष्टिय बादरावर्ष 2023 के समापन समरोह का आयोधन किया गया तो food and agricultural organization खद और क्रीसिस संगठन के द्वारा अंतराष्टिय बादरावर्ष 2023 के समापन समरोह को आयोधन कहां पर किया गया तो आप क्या बताएंगे रोम में किया गया जो कि इटली की राधानी है इरोपिय देश फ्रांस कारे अस्थल और सरवजनिक अस्थलों पर बाल भेदभाव से निपटने के लिए राष्ट व्यापी कानून पारित करने वाला दुनिया का पहला देश बना है बहुत मत्पुन है ठीक है हलही में इरोप का कौन सा ऐसा देश है जिसने कारे अस्थल और सरवजनिक अस्थानों पर बाल भेदभाव से निपटने के लिए एक राष्ट व्यापी कानून को पारित किया है तो वा कौन सा इरोपिय देश है फ्रांस हलही में इकवाडोर की राधानी क्वीटो इस्थित मैक्सिको के दुतावास में पुलिस के घुसने की घटना के बाद मैक्सिको के राष्ट पती एंद्रिस मैंजल लापेज उब्रदोर ने इकवाडोर से सवी राधनाइक संबंद खत्म करने की घुसना की है तो आपसे पूछा जा सकता है कि हलही में मैक्सिको ने किस देश के साथ अपनी राधनाइक संबंद खत्म करने की घुसना की तो मैक्सिको ने इकवाडोर के साथ या संबंद समाथ करने की घुसना की है हाली में बेनेजुएला के जुआन विंसेंट प्रेज की मिर्तू के बाद 114 वर्स ये ब्रिटिस से वाने ब्रित जॉन आलफ्रेड टिनिस बूड को दुनिया के सबसे बुजूर्ग ब्यक्ति के रूपे नामित किया गया है देखिए अभी आमने बताया था कि हाली में बेनेजुएला के निवासी जो हैं जुआन विंसेट प्रेज मुरा इनका 114 वर्स के उमर में निधन हो गया जो कि बेनेजुएला के राने बाले हैं तो इनके निधन के पश्चात दुनिया का सबसे बुजूर्ग ब्यक्ति कि नहें नामित किया गया है तो जौन अलफ्रेड टिनिस बूड को जो की ब्रिटेन के निवासी हैं ठीक है अगला आईए हाली में 15 अप्रेल से 28 अप्रेल के माद भारत और उजबेकिस्तान के बीच दस्तिलीक का आयोजन किया गया दस्तिलीक उद्धाब्यास भारत और उजबेकिस्तान के बीच जिसका आयोजन उजबेकिस्तान के टर्मेज में किया गया हाली में चर्चा में रहा बेपी कोलंबो मिशन का संबंद बूध गरह की सता की सनंचना और चुमबा के छेत के अध्यन से है तो आपसे पूछा जा सकता है कि हाली में चर्चा में रहा बेपी कोलंबो मिशन का संबंद किससे है तो बूध गरह से है यह ESA यानि कि एरोपी अं अगला है नाटो के द्वारा हाली में 75 अस्थापना दिवस मनाया गया है नाटो की अस्थापना जो है चार अप्राइल 1929 को की गई थी और हाली में इसने चार अप्राइल 2024 को अपनी अस्थापना के 75 वर्स पूरे किये हैं इसके बरतमान समय में कुल 32 सदस और 32 सदस स्वीड अगला है हुरुन गलोवल इनिकॉर्ण इंडेक्स 2024 के अनुसार अमेरिका में सरवाजिक 703 इनिकॉर्ण है यानि कि सबसे ज़्यादा इनिकॉर्ण अमेरिका में है और इनिकॉर्ण की दृष्टी से भारत तिसरे नमबर पे है पहले नमबर पे अमेरिका 703 इनिकॉर्ण है वहाँ पर चायना दूसरे नमबर पर 340 उनिकॉर्ण है और भारत तिसरे नमबर पर जहां के 67 उनिकॉर्ण है यानि कि हुरुन गोलोबल उनिकॉर्ण इंडेक्स के अनुसा नमबर वन पर USA और नमबर थिरी पर इंडिया है 2024 में कम नुएस के कारण भारत के कुल इनिकॉर्ण की संख्या में गिरावट देखने को मिली है अगला है हाल ही में रेडबूल के मैक्स विरस्टेपैन ने सर्जिया परोज को हरा कर जापानी फार्मूला वन ग्रैड प्रिक्स 2024 जीत लिया है तो जापानी फार्मूला वन ग्रैड प्रिक्स 2024 को किस ने जीता मैक्स विरस्टेपैन ने जीता है सर्जिया परोज को हरा कर जिमबावे के दौर हाल ही में एक नई स्वान समर्थित मुद्रा जीग की सुरूआत की गई है तो एक स्वान समर्थित की गई तो नेपाल के द्वारा की गई है मॉन्टेवरेस्ट पर केक अच्रे को इकठा करने के लिए हाल ही में रूस के साथ रच्छा बेपार के हिस्से के रूप में भारत को इगला एस मैन पैट्स की प्रारंबिक हिप प्राप्त हुआ है जिसमें 120 लांचर और 400 मिसाइलें सामिल है इगला एस सिस्टम भारतिय सेना की बहुत कम दुरी की वायू रच्छा ठमता को बढ़ाने का कारे करेगा अगला है हाल ही में एक गैर लावकारी संगठान अर्थ एक्सन के द्वारा प्लास्टिक ओवर्शूट डे 2024 रिपोर्ट जारी की गई है या उस बिंदू को चिंधित करती है जब बैस्विक प्लास्टिक कच्रा प्रवंधनिया अस्तर से अधीक होकर पर्याबरन को नुकसान पहुचाता है ठीक है तो प्लास्टिक ओवर्शूट डे 2024 रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई अर्थ एकसन के द्वारा जारी की गई है हली में चर्चा में रहा सेनकाकु द्विप समूहू पूर्वी चीन सागर में इस्थित है सेनकाकु द्विप जापान और चीन के मद बिवाद का मुदा है और इसलिए हमेशा यह नियूज में रहता है सेनकाकु दिविप तो सेनकाकु दिविप को लेकर जापान और चीन के बीच विवाद चल रहा है और सेनकाकु दिविप जो है वह पूर्वी चीन सागर में इस्थित है हली में चर्चा में रहा सी डॉम इस्राइल के द्वारा बिक्सित जहाज अधारित वायू रचा प्रनाली है हली में रूस के द्वारा अंगाराःःःःःःः पांच रॉकेट को वosed डोचोड़ें को स्मो ड्रॉम से सफलता पूरवक लांच किया गया है तो अंगारा A5 रोकेट किस से समंदित है रसिया से समंदित है हाली में चर्चा में रहा ट्रिपीलस का उक्रेण का एक सिर्ष उर्जा सयात्र है जो रूस के द्वारा मिसाइल और ड्रोन से किये गए हमले में तबाह हो गया है तो ट्रिपीलस का किस देश में इस्थित एक उर्जा सयात्र है तो आप क्या बताएंगे उक्रेण में इस्थित है जो की रश्य उक्रेण वार के कारा रूस ने जब वहाँ पर अटैक किया तो वह तबाह हो चुका है तो राष्टिय और अंतराष्टिय यहाँ पर समाप्त हो गया अब आए हम लोग बिहार राज का करेंट अफियर देखते हैं हली में बानी जिकर विवाद के द्वारा वर्ष द्वादर बाइस तेस की तुलना में तेस चोबिस में जी एस्थि संग्रा में अठारा दसमलव एक तीन परतिसत की ब्रिधी दर्शाई गई है यानि कि 22-21 के तुला में 23-24 में भिहार में GST कलेक्शन में 18.13% के बुरिद्धी हुई है 22-23 में 34,540 करोड की कलेक्शन WHE99ומ हुआ था 2-23-24 में GST कलेक्शन 38,1616 करोड हो चुखा है 22-23 में 34,540 करोड था जिसमें 18% बुरिद्धी हुआ और 2023 में 38,171 करोड हो चुका है GST कलेक्षन बिहार में अगला है नवाड के द्वारा बिहार के बितिये वर्ष तेश चोविस के दोरान पुनरवीत प्रत्यच बित और अनुदान सहायता के रूप में 10,372 करोड रूपय की बितिये सहायता परदान की गई है यहां नवाड के द्वारा बिहार को एक बर्ष में परदान की गई अभी तक की सबसे अधिक बीतिये ववस्ता है अगर नवाड के बारे में देखा जायता तो नवाड की अस्थापना 1982 में स्यूबरामन समीति के रिपोर्ट पर की गई थी और नवाड का मुख्याल है मूंबाई में है अगला है अप्रेल 2024 में मूल रुप से बिहार के सिवान से समंद रखने वाले सरद विवेक सागर को बर्ड एकनॉमिक फोरम द्वारा बर्ष 2024 का यंग गलोबल लीडर अवार्ड से समानित किया गया है तो यह जो अवार्ड है वो समाजिक उद्ध्यम के छेत्र में इनको प्राप्त हुआ है इसके पूर्व सरद विवेक सागर को प्रतिष्टित बैस्युक पत्री का 30 अंडर 30 की सुची में भी अस्थान प्राप्त हुआ था ठीक है तो अपल गयाद रखेंगे यंग गलोवल लीडर अवार्ड से सीवान के सरद विवेक सागर को समानित किया गया है समाजिक उद्ध्यम के छेत्र के लिए अगला है हाली में केंद्रिय ग्रामिन विकास मंत्राले के द्वारा मनरेगा के तहत 1 अपरल 2024 से दैनिक मजुदूरी दर को संसोधित किया गया है बर्तमान समय में बिहार में दैनिक मजुदूरी दर 245 रुपया है और सबसे ज़्यादा अगर देखा जा कि मनरेगा के तहत कहां के सरमिकों को सबसे ज़्यादा भुगतान किया जाता है तो हर्याना में सबसे ज़्यादा भुगतान किया दाता है 374 रुप्या दूसरे नमबर पे गोवा जहांके मनरेगा सरामिकों को 356 रुप्या प्रोवाइड किया दाता है हलहे में बिहार के मुखमंत्री के द्वारा पूर्वी चमपारन इस्थित मौरेकालिन के सरिया अस्तूप को बैस्विक पर्याटन मानचित्र पर लाने की मांग की गई है तो मौरकालिन के सरिया अस्थूप कहां पर इस्थित है तो के सरिया अस्थूप जो है वहाँ पूर्वी चमपारण में इस्थित है हाल ही में चर्चा में रहा बिहार के गए जिले का पटवा टोली गाउं IITNों का गौं उपनाम से जाना जाता है और वहाँ पर आप देखेंगे कि पटवा टोली जो है गया जिला का IITN वहाँ पे उस गौं में काफी भरे पड़े हैं और प्रती वर्स लगबग 12 से 15 लोग जो होते हैं वे IIT वहाँ से क्वालिफाई करते हैं ठीक है? 9 अप्रैल 2024 को विहार राज आपदा परवंधन प्रादिकरण के द्वारा पटना में पर्यावरन सरंचन वात्ता था पारिस्थित्की के विकास में जनसा भागिता पर इनसे मिलिये कारकरम का आयोजन किया गया है इस कारकरम में प्रख्यात परारम वित्पद भूसन डॉक्टर अनिल परकास जोसी उपस्थी थें अगला बहुत महत्तपुन है अप्रैल 2024 में सारंच जिले के एकमा निवासी हरेंदर सिंग को भारते महिला होकी टीम का मुख कोच किसे बना गया? डॉक्टर हरेंदर सिंग को जो की सारंच जिले से संबंदित हैं हाली में SJVN Limited और IIT पटना के मद उन्नत भूबैगानिक मॉडल के उप्योग के माध्यम से सुरंग पर्योजना के प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए समझा होता गया पन परहस्ता ठर किया गया है तो सुरंग पर्योजना के लिए किसके भी समझा होता हुआ IIT पटना और SJVN Limited के बिच ठीक है तो यह भी महत्पुन है तो इस परकार से राष्टिय, अंतराष्टिय और विहार का करेंट अफेर फिनिस हुआ है थोड़ा सा करेंट फिर विविद का बचा हुआ है इसे हम लोग देख लेते हैं विविद में सबसे पहले है परमुख दिवस तथा ठीक है एक अप्रेल को उडिसा का अस्थापना दिवस है जिसे उतकल दिवस के रूपे मना जाता है तो एक अप्रेल को उतकल दिवस उडिसा ठीक है उडिसा का अस्थापना दिवस दो अप्रेल विस ओटीजम जागरूपता दिवस जिसका थीम था इंपावरिंग ओटीएसिस्ट वॉइसेस राष्ट्य समुदर दिवस पांच अप्रेल ठीम है भविस को नेविगेट करना सुरच्छा पहले विकास और सांती के लिए अंतराष्ट्य खेल दिवस 6 अप्रेल को ठीम है सांती पुण और समावेशी को बढ़ावा देने के लिए खेल अगला और वहतमात पुण है साथ अप्रेल विस स्वास्थ जिवस इसका ठीम क्या है मेरा स्वास्थ मेरा अधिकार विस स्वास्थ जिवस का ठीम मेरा स्वास्थ मेरा अधिकार अगला है विस होमयो पैथी दिवस 10 अप्रेल को होमयो परिवार एक स्वास्थ एक परिवार ठीक है विस होमयो पैथी दिवसकब 10 अपरेल को जिसका थीम है होमयो परिवार, एक स्वास्थ एक परिवार अगल है मानावंतरीच उडान के लिए अंतरश्टिय दिवस 12 अपरेल को जिसका थीम है बैगानिक जिग्यासा को प्रोसाहित करना समानता दिवस 14 अप्रेल विश्व कला दिवस 15 अप्रेल ठीक है तो इस प्रकार से मातपुर्ण दिवस और उसके थीम थे आईए आवार्ड को देखते हैं हली में सतलूज जलविदूत निगम लिम्टेट को कौर्पोरेट समाजिक उत्तरदाइत में उत्कृष्टता के लिए विसकर्मा पूरशकार 2024 से समानित किया गया भारत के ग्रामिन विदूतकरन हिम रेसी को नविकरणिय उर्जाबित पोसन सिरिणी में असकोच या प्रयावरन समाजिक और सासन पुरसकार दोजार जार चोबी से समानित के आगय pixel या भी मतवच पुनै असकोच पुरसकार से की से समानित के आगय ग्रामिण गुद्धूति करान निगम को नविकणिये उर्जा भीत पोसन श्रे निमे ठीक है हाल ही में दिली विश्वधाले के कालिंदी कॉलेज के प्रिंसिपल प्रोफेसर मीना चरनन्दा को सिछा वाज समाजिक सेवा में युगदान के लिए अंतराष्ट्य संस्कृति पुरसकार 2024 से समानित किया गया है अंतराष्टे संस्कृतिव पुरसकार 2024 की से दिया गया मीना चरनन्दा को जो की देली इनवर्शिटी के कालिंदी कॉलेज की प्रिंस्पल है हाली में 20 भारतिय और 207 केंद्री के संस्थापक जैन अचर लोकेस मुनी को वासिंग्टन के काक्टल हील में अमेरिकी राष्टपती के गोल्ड वालेंटिय और सर्विस पुरसकार से समानित किया गया है और ये लोकेस मुनी इस पुरसकार से समानित होने वाले पहले भारतिय बने हैं हाल री में भारतिए सोध करता डॉक्टर गगंदीप कांग को दूसाच चोउभिस के लिए जॉन डखर्ज कानदा गेडनर्स Global Health Award से समानित किया गया है तो जॉन डकर्स कनाड़ा गेडनर Global Health Award से किसे समानित किया गया डॉक्टर गगंदीप कांग को हली में अमेरिका के Space Foundation के द्वारा भारत के इसरों के चंद्रान तीन मिशन को अंतरी चहन वेशन के लिए प्रतिष्ठित जॉन एल जैक सिगर्ट जूनियर पुरसकार से समानित किया गया है चंद्रान तीन के तहत भारत चंद्रमा के दचनी हिस्से पर सॉप्ट लैंडिंग करने वाला विश्ट का पहला देश बना चंद्रान तीन को उपलवदी के समान में 23 अगस्ट को परतेक वर्ष भारत में राष्टी अंतरीच दिवस मनाय जाने की घोसना की गई है तो चंद्रान तीन को किस अवार्ड से समानित किया गया जॉन एल जैक सिगर्ट जूनियर पुरसकार से समानित किया गया है या 23 अगस्ट को चंद्रान 3 की उप्रवधी के सम्मान में रश्टी अंत्रीच दिवस प्रतिवर्ष मनाय जागा कब 23 अगस्ट को हाल ही में कननल कवित्री ममता सागर को विश्व लेखक संगठन के द्वारा साहित में उनके योगदान के लिए विश्व साहितिक पुरसकार से समानित किया गया है भारती अमेर्की गुलफर अच्छा है भाटिया ने पले आफ में सांदार परदर्शन करते हुए वालेरो टेकसास ओपिन का खिताब जीता है कौन अच्छा है भाटिया ने ठीक है अब आईए कुछ हम लोग खेल से देख लेते हैं हाली में फुकेत थाइलेंड में चल रहे आईडवलो एफ विस्सु कप दोहजार चोबिस में भारत की प्रशिद मैला भारतोलक बिंदिया राणी देवी ने कांसे पदक जीता है तो आईडवलो एफ वर्ल्ल कप का आयोजन कहां पर किया गया तो थाइलेंड में इसका आय एबडेन के साथ मियामी ओपन यूगल पुरसकार दोहजार चोबिस जीता है तो मियामी ओपन पुरुस यूगल खिताब दोहजार चोबिस रोहन बोपन्ना और मैथू एबडेन ने जीता भारतिय क्रिकेट खिलारी मयंग की आदव आईपियल की इतिहास में तीन से सुमीत नागल कले पर एटिपी मास्टर्स एक हजार मैच जितने वाले पहले भारतिय बने कौन तो भारत के सिर्ष टेनिस खिलारी सुमीत नागल कले पर एटिपी मास्टर्स एक हजार मैच जितने वाले पहले खिलारी बने हैं तो खेल समाप्त हुआ अब आईए निउक्त की ओर भारतिय सुतना सेवा की बरिष्ट अधिकारी से फाली वी सरण को पी आईवी के परधान महानिदेशक के पदपन न्युक्ति दी गई है तो पी आईवी के परधान महानिदेशक से फाली वी सरण अर्बियाई के पूर्व डिप्टी गवर्नर राकेस मोहन को विस्वैं सिगारा गास दोजाश चोबिस तक फ्रांस में आयोजित होने वाले तेतीसमे गिरिस्म कालिन ओलंपिक में जूरी सदस के रूप में न्यूक्त होने वाले पहले भारतिये बने इसलिए मात्पुन है जमु कास्मीर के मिलकिस बीर जो हैं वा तेतीसमे गिरिस्म कालिन ओलंपि में जूरी सर्दस के रूपे न्यूक्त होने वाले पहले भारतिये बने कौन बिल्किस मीर हाली में वीप्रो के मुख्यकारी अधिकारी CEO थेयरी डेल पोर्ट के इस्थीपी के बाद सिरीनिवास पलिया को वीप्रो को CEO और MD बनाया गया है हाली में जुडीत सुमीनवा तुलुका को कांगो की पहली महिला परधानमती न्यूक्त की गई है अब्देफ फतह LCC मिस्र के तीसरे बार राश्पती बने है हाली में किन सरकार के दोरा Institute of Economic Growth के पुर्व निदेशक मनोज पांड़ा को सुलाह में बीत आयोग के सदस के रुपे नियुक्त किया गया है बीत आयोग आप जानते हैं कि जिसका गठन आटकल 280 के तहत किया दाता है और इसके जो अध्याच है सुलाह में बीत आयोग के अध्याच वे अर्विंद पनगडिया है अर्विन पनगडिया के साथ चार अनसदस भी हैं सुलामी वीता का कारेकल दोहजाचाबी से दोहजार एकतिस तक की अवधी के लिए है हाली में भारतिय पुलिस सेवा यानि की आईपीएस का वरिष्ट अदिकारी अनुराग कुमार को CBI के संयुक्त निदेशक बनाय गया है तो अनुराग कुमार CBI के संयुक्त निदेशक बने हाली में हरेंदर सिंग को अभी हमने उपर डिसकस किया था हरेंदर सिंग को भारतिय महिला होकी टीम का कोच निदेशक किया गया है भारतिय मूल के आयरिस प्रधान मंत्री लियो बराडकर के इस्थीपे के बाद साइमन हैरिस को आयरलेंड के नए प्रधान मंत्री के रूपे निर्वाचित किया गया है और Ireland के पहले समलाएंगि प्रधान मंत्री लिवरडाकर भी थें घख है तो आपनों गयाद रखेंगे लिवरडाकर इस्तिफ़ा दिया जो की Ireland के पहले समलेंगिक प्रधान मंत्री थें और इनके इस्थीपे के वा साइमन हैरिस आयरलेंड के नए प्रधान मंत्री निर्वाचित किये गए ठीक है हाली में क्रिष्टीना जॉर्जिवा को अंतराश्टिय मुद्रा कोस के दूसरे कारकाल के लिए अंतराश्टिय नार्कोटिक्स बोर्ड में तीसरे कारकाल के लिए चुना गया है अब आए निधन हाली में भारत के परधाम पर्धान मंत्री दिग विजय सिंग झाला का निधन हो गया अगला है हाली में नोवल पुरसकार विजेता और गौड पारिटिकल हिक्स बोस्वान पार्टिकल की खोच करने वाले बैगानिक पिटर हिक्स का 94 बर्ष की आयू में निधन हो गया है तो आपने ग्याद रखेंगे हिक्स बोटाउन पार्टिकल के खोच करने वाले पिटर हिक्स का निधन हुआ जो की 94 बर्ष के हैं तो यह भी महत्तपुन है ठीक है तो इस परकार से एडूटेरिया का 1-15 अप्रायल तक का जो करेंट अफ्यर था वह हमने आज की वीडियो में डिसकस किया अगर आपने हमारे पर्तुकता दरपन मंतली वाई जिस सौटनोर्स का वीडियो देखा होगा तो mostly current affair जो है वह पर्तुकता दरपन के सौटनोर्स में आप सभी को डिसकस कर दिया गया है लेकिन इसे भी आप लोग देखते रहें अगामी प्रिलिंस पर इचा के लिए चाहे बस सतरी में BPC का हो या फिर किसी भी तरह का प्रिलिंस पर इचाओ यह वीडियो काफी बहुत पुण होने वाला है और यह जो सीरीज जो लगतार में डिसकस करेंट अफेर एडूटेरिया का बहुत इंपोर्टेंट सावित होने वाला है तो आप लोग लगतार देखते रहें अगर आप लोग हमारे युट्यूब चनल पर नए हैं तो हमारे युट्यूब चनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे टेलिग्राम ग्रूप अधरेट ISP से सेंटर को जोईन कर लें जहां पर बीपे से के प्रिलिम्स और मुख परिछास समादी निसूल का मैटेरियल और गाइडलेंड प्रोवाइड करा जाते हैं तो बस आज के वीडियो में इत्रा ही थैंक्यू सो मच बहुत बहुत धन्यवाद